हेलो दोस्तों विल्कम बेग बाइकरेमजी के दोस्तों चैनल पर आपका स्वागए से दोस्तों आप देख रहे हैं मैस्टरो 125 EDGE Connect सबसे लेटर्स्ट कलर है आप यहाँ पर देख सेते हैं सबसे लेटर्स्ट मॉडल है आप बाकी आप यहाँ पर देखेंगे तो एल्मॉनियम यानि की क्रोम फिनिसिंग पर आपको एलाई हील मिलती है जो की 90 बाई 90 बाई 12 का आपको टायर मिल जाता है टेवलेस टायर मिलता है जो की काफे अच्छा एरो गिरिप वाले टायर है दोस्तों और उसके बाद डिस्क ब्रेक आपको मिलता है यह सबसे लाजवाब है एक नया आपको यहाँ पर मटगार मिलता है कुछ इस तरीके साब देश सकते हैं डूल टोन में है यानि की यलू कलर में है और ब्लेक में आपको कंबिनेशन मिलता है उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो इडी जी यह आपको यह मॉडल दिखेगी काफी सांदार काफी स्टाइलेस लुक में दिखती है और बिंड आप देखेंगे आल बलेक और एच की ब्राणिंग आपको यहाँ पर मिलेगी काफी सांदार बाई के 125 और इसका वाइजर जो है मॉडल जो है कुछ रोबोटिक लुक में दिख कोई भी बाय के जोला टांग सेते हैं मॉबाल चार्णिंग यहाँ इसके अंदर है दोसों मैंने दूसरी वीडियो में बताया है मोड और सेट का यहाँ पर आपसन है हीरो की ब्राण यहाँ पर पूरा डिजिटल आपसन यहाँ पर है बुलोट कनेक्टिबिटी है निविग वो काफे चाहिए डूल टोन में आपको सीट मिलते हैं आप यहाँ पर दे सकते हैं डूल टोन की सीट आपको फिनिसिंग मिल जाती है और 125 EDG के एक निया स्टीकर आपको एक निया ग्राफिक मिलता है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यह फाइबर यह भी फाइबर इसमें मेटल नहीं है और यहाँ पर आप देखेंगे तो एक निया स्टीकर एक निया गराफिक आपको यहाँ पर मिल रहा है बाकी एंजिन आप देखेंगे तो कुछ आलक साही मिलेगा 125 CC का एंजिन है बाकी टायर जो है 90 by 90 by 10 का है पीछ आगे वाले से पीछ वाला देखेंगे जो की काफी बढ़िया है और यहाँ पर LED तेल लाइट आपको मिलती है पीछे वाली इंडिगेटर आपको बल्प पर मिलता है पीछे वाला और उसके बाद पीछे का पोजिसन आप देखेंगे कुछी सरीके से सालेंसर का मफलार आप देखेंगे तो यह अब मुबाल चार्जिंग का भी सिस्टम इस स्कूटर में आपको मिलेगा देखेंगे मुबाल चार्जिंग अंदर दिया गया है यह काफी आच्छा फीचर है और उसके बाद पेटोल टैंग का दिया ही गया है जो काफी बढ़िया है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं प पर आपका फेल्ट टाइंग काफ है आप देख सकते हैं कितना अंदर दिया है और इसको देने के बाद कंपनी ने बहुत अच्छा सांदार उपर से काम भी किया है कि ताकि यह देखे ना लग से तो यह काफी अच्छा है बाहर से आपको सीट खोडने की जरूत नहीं है और इस तरीके से आप बंद कर दीजिए तो काफी मेरे ख्याल से अच्छा दिख रहा है और इसकी आंडूर प्राइस के अगर हम बात करें आंडूर प्राइस के अगर बात की तो 125 सीख की सेगमेंट में सबसे नंबर एक किबाई कि इसकी अगर टकर देखा जाए तो टीबेस के अंडूर किसे होगी दोस्तो और हुंडा की एक्टिबा तो टकर ले ही नहीं पाएगी और इसकी जो आंडूर कीमत है वो एक लाख दो हजार आंडूर प्राइस है माइलेज के अगर बात करें तो माइलेज इसका 50 से 55 का आपको मिलेगा हाइवे पर अगर आप चलाते हैं थ कर दो प्राइस करेंगा